कोरबा के पश्चिम क्षेत्र दर्री के लाल मैदान में आयोजित कोरबा प्रीमियम लीग क्रिकेट प्रतियोगिता के बीच दो टीमों के बीच जमकर मारपीट हुई। किसी बात को लेकर उपजे विवाद के बाद गोल्डन ईगल और सर्वमंगला लायंस टीम के खिलाड़ियों के बीच उपजा विवाद इतना बढ़ा कि वह मारपीट पर तब्दील हो गया और खेल का मैदान अखाड़े के रूप में तब्दील हो गया।
कोरबा में केपीएल क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन शहर के पश्चिम इलाके में सीएसबी वेस्ट के लाल मैदान में हो रहा है, जहां विभिन्न टीमों के मध्य मैच खेला जाता है। खेल मैदान उस समय अखाड़े में तब्दील हो गया जब गोल्डन ईगल और सर्वमंगला लॉयंस के मध्य मैच खेला जा रहा था। इसी दौरान गोल्डन ईगल के कप्तान मुकुल राघव, जो कि छत्तीसगढ़ के बाहर से केपीएल खेलने आते हैं, उन्होंने सर्वमंगला लॉयंस के खिलाड़ी अभ्युदय कांत सिंह को आउट कर दिया और कुछ कमेंट भी किया, जिसके बाद दोनों खिलाड़ियों के बीच जुबानी जंग शुरू हो गई। बात इतनी बढ़ी कि मुकुल और अभ्युदय के बीच हाथापाई हो गई। अभ्युदय के सर और नाक से चोट के कारण खून निकलने लगा। देखते ही देखते दोनों टीम के खिलाड़ी आपस में भिड़ गए और क्रिकेट का मैदान कुश्ती के अखाड़े में तब्दील हो गया। Bureau report, grand SN news.